हर्याली तीज सावन महीने के शुकल पक्ष की तृतिया तिथी को मनाई जाती है। तावन का प्रमुख त्योहार है, जिसे सुहागिन महीलाएं अपने सुहाग की लंबी उम्र के लिए मनाती है। माम्यताओं के अनुसार यह वरत करने से मा गौरा प्रसन होती हैं और महीलाओं को सदा सुहागन बने रहने का वर्दान देती हैं। हालांकि हर्याली तीज के वरत को लेकर कई प्रकार के नियम हैं जिनका पालन जरूर करना चाहिए। इन नियमों में की गई चूक से वरत के खंडित होने का डर रहता है। ऐसे आए इस लेक में जानते हैं कि हर्याली तीज के दिन महीलाओं को किन गल्तियों से बचना चाहिए। क्रोध ना करें। हर्याली तीज के दिन मा गौरी की आराधना के दौरान मन को शांत रखना बहुत ज़रूरी होता है। इस दिन किसी भी तरह का क्रोध करना वर्जित है। मान्यता है कि क्रोध करने से वरत का फल नहीं मिलता है। इसलिए इस दिन सभी से प्रेम और सम्मान से बात करें। कुछ भी नखाएं, निराहार वरत। आमतोर पर हर्याली तीज का वरत निराहार रखा जाता है। हलांकी गर्भवती महिलाओं और बीमार महिलाओं को इन नियमों में छूट दी जाती है। दिन में न सोई, हर्याली तीज के दिन दिन में सोना वर्जित माना जाता है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से विशेश फल मिलता है। इसलिए दिन भर उनकी आराधना में लगी रहें। हर्याली तीज के वरत के दौरान किसी के प्रती द्वेश या ईश्या की भावना नहीं रखनी चाहिए।